धाबा स्टाइल सरसो का साग और मक्य की रोटी आप घर पे बना के तयार कर सकते हैं और ये खाने में लाजवाब लगता है बहुती सिंपल तरीके से आप घर पे बिल्कुल धाबा के स्टाइल की मक्य की रोटी और सरसो का साग बनाईए और अपने फैमिली एंड फ्रेंस के स साथी से इंज्वाई कीजिए बहुत ही आसान है बनाना सिंपल इंग्रीडेंस के साथ बनकर के तयार हो जाता है और बिल्कुल पंजाब स्टाइल सरसो का साथ ऑथेंटिक तरीके से आज मैं आपको बनाना बताऊंगी और आप मक्य की रोटी कैसे एक बार में फुली-फुली बनका बना करके तयार कर सकते हैं आज उसकी भी छोटे-छोटे सीक्रेट्स को मैं आपके साथ शेयर करूंगी तो चलिए फिर बिना किसी देरी के मक्य की फुली-फुली रोटियां और सरसो का साथ बना करके हम तयार करते हैं तो चलिए फिर सबसे पहले सरसो का साथ बना के पुझा की J जाँ चीज के दिकी जाते हैं। और शीक आपका कुलात ड़ीन तो चॊप जादे उसके के शादे मकृत हैं कर रहे हैं और थोड़े से मेथी आड़ कर रहे हूं आप मेथी और बत्वे के साग के साथ चाहें तो पालक भी आड़ कर सकते हैं मतलब पालक के पत्तों को भी आड़ कर सकते हैं तो जिस तरीके से हमने सरसों के पत्तों को अच्छे से दो कर साफ कर लिया और उसे बारिक बार बारीक चौप कर लीजियो और अगर आप पालक इस्तिमाल कर रहे हैं मेथी इस्तिमाल कर रहे हैं तो उसे भी आप बारीक चौप कर लीजियो सबसे ज़्यादा इसमें सरसो होगा क्योंकि हम सरसो का साग बना के तियार कर रहे हैं और उसके बाद आप जितना पालक लेना चाह मतलब कि सर्सों का आधा हमें पालक और मेथी या फिर आप चाहें तो बथवा ले सकते हैं इन सब को अच्छे से दो करके साफ करके बारीक चौप कर लीजे चलिए आगे बढ़ते हैं आज हम बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से सर्सों का साग बना करके त्यार कर रहे हैं तो उसे हम इस तरीके से भगोने के अंदर धीरे-धीरे पकाएंगे अब चाहें तो इसे प्रिशकुक भी कर सकते हैं मतलब इसे प्रिशकुक करके अंदर डाल करके चार से पांच विसल आ पकाने तक पखाएंगे तब भी हमारे सर्सों के साझ बिल्कुल अच्छय से पक करके पकने देंगे आप देखेंगे कि धीरे धीरे यहाँ अपने आप ही पानी आ जाएगा क्योंकि हमारे पत्तों से हमारे साग से डेर सारा पानी इकटा हो जाएगा तो यह देखें दस से बारा मिनट हो चुके हैं और हमारे साग जो है मतलब कि हमारे सरसो के पत्तों से बिल्कु जैसे पंजाब में पकाया जाता है ठीक उसी तरीके से पका कर आप इसको साग बना के तियार कर सकते हैं अब इस स्टेज पे हम क्या करेंगे कि हम इसमें से आधे साग को निकाल करके और उसका हम फाइन पेस्ट बना करके तियार कर लेंगे और आदे साग को हम इसी तरीके से मसल मसल करके और इसी तरीके से घोट करके ही पकाएंगे तो बस आदे को निकाल के उसे ठंडा कीजियो और उसको मिकसर जार में डाल करके उसका फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लीजे तो ये देखे इसे इसी तरीके से अच्छे से घोट घोट करके हमें पकाना है तो कुल मिला करके 14-15 मिनट तक इसे अच्छे से पकाएंगे और देखेंगे हमारे जो साग है बिल्कुल नरम हो चुके है चलिए अब एक तड़के की तियारी करते हैं तो एक पैन ले लेंगे उसे रखेंगे कुक टॉप के उपर इसमें आड करेंगे लगबग दो चमच के करीब घी ओयल या फिर बटर जो भी आप आड करना चाहें आड कर सकते हैं हँमारा उयल अच्छे से गरम हो जाय तो इसमें हम जीरा लाल मिर्च और लहसुन का तड़का लगाएंगे तो सबसे पहले आड करेंगे जीरा उसके बाद हम स्में लसन आड कर देंगे 30-4 लाल मर्चों को ऐड़ कर दीजे अब जब ये सारी चीज़े अच्छे से कुक हो जाये अच्छे से पक जाये तो इसमें हम ऐड़ करेंगे दो मीडियम साइज के प्याज इसे बारिक चॉप कर लीजे और इसे इसमें ट्रांसफर कर लीजे अब इसे हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से भूनना है या फिर तब तक जब तक हमारे प्यास जो है वो बिल्कुल अच्छे से गोल्डन सुनेरा नहीं हो जाते तब तक हमें इसे अच्छे से भूनना है तीन से चार मिनट के बाद इसमें हम एक medium size का tomato आड़ कर देंगे बारीक chop करके तो यह मैंने एक लाल tomato आड़ कर दिया है इसमें बारीक chop करके इसे भी अच्छे से mix करेंगे और 2 से 3 मिनट तक इसे हम अच्छे से cook करेंगे चलिए अब इसमें हम एड़ कर देंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक तो इसमें स्वाद अनुसार नमक एड़ कर दीजे ताकि हमारी जो सबजियां है वो नरम हो जाए, सौफ्ट हो जाए तो इसमें स्वाद अनुसार नमक आड़ कर देंगे, साथ के साथ हम इसमें आड़ कर देंगे, सूखे मसाले, तो सबसे पहले इसमें आड़ करेंगे, हल्दी पाउडर साथ में आड़ कर देंगे, धनिया पाउडर और थोड़ा से जीरे का पाउडर आड़ कर देंगे, साथ म लाल मिर्च पाउडर भी ऐड़ कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हमें तब तक कुक करना है जब तक हमारे मसालों से अच्छे से ओइल रिलीज होना शुरू ना हो जाए मतलब कि 4-5 मिनट तक हमें इसे अच्छे से कुक करना है अच्छे से पकाना है अच्छे से भूनना है तक पांच मिनट जब हमारी सबसिया अच्छे से भून जाये और उसमें से ओल निकलना शुरू हो जाये तो इसमें हम एड़ करेंगे लगवग एक चमच के करीब गरम मसाला तो ये मैंने इसमें एक चमच के करीब गरम मसाला आड़ कर दिया है अब इसे भी हमें अच्छे से भूनना है लगबग एक से दो मिनट के लिए और इसके बाद इसमें हम आड़ कर देंगे हमने जो साग को पकाया था उसे हम इसमें ट्रांसफर कर देंगे तो ये देखे हमने साग को पका लिया था साग अच्छे से गल चुके हैं अब इसे हम इसमें ट्रांसफर करके 2-3 मिनट तक हमें इसे भूनना है इन मसालों के साथ तो इन मसालों के साथ मिक्स करते हुए इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाईए हाई फ्लेम पे पकाईए ताकि हमारा जो ये पानी है सरसो के साथ जो पानी है वो अच्छे से सूख जाए अब इसी स्टेज पर हम आड़ करेंगे हमने जो प्योरी बना के तियार किया था मतलब हमने जो सरसू के साग का पेस्ट बना के तियार किया था उसे भी हम इसमें ट्रांसफर कर देंगे और सब को अच्छे से मिक्स करते हुए अभी हमें 4-5 मिनट तक अच्छे से कूप करना है इस स्टेज पे हमारा फ्लेम जो है मीडियम रहेगा मतलब इसे हाई फ्लेम पे नहीं पकाना मीडियम फ्लेम पे इसे हमें सब को मिक्स करते हुए पकाना है अब जब हमारी दोनों साग अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें दो बड़े चमच के करीब मक्के का आठा आड कर देंगे इसे बिलकुत स्किप ना करें क्यूंकि मक्के के आठे से ही इसमें सबसे पौफीक्ट टेस्ट और इसका टेक्शर आता है तो हैं दो चमच के करीब मक्के का आठा आड कर दीजिए मक्के के आठे को अच्छे से मिक्स कीजिए तब तक जब तक इसमें कोई LUMS ना हो मतलब को गुठली ना हो इने अच्छे से mix करना है और सबको अच्छे से mix करने के बाद इसे 3-4 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे या तब तक हमने जो मक्की का आटा डाला है वो बिल्कुल अच्छे से cook नहीं हो जाता तो बस 3-4 मिनट में ये अच्छे से कुक हो जाएगा और ये देखिए हमारा authentic सरसो का साग बन के तयार हो चुका है इस stage पर आप चाहें तो यहाँ धेर सारा मक्षन एड़ कर सकते हैं और ये देखिए हमारा साग बन के तयार हो चुका है चलिए अब इसमें हम एक final तड़का लगा करके तयार करते हैं फाइनल तड़के के लिए पैन रखेंगे कुक टॉप के उपर उसमें एड़ करेंगे बटर तो ये मैंने बटर एड़ कर दिया है आप चाहें तो बटर के साथ थोड़ा सा ओल भी आड़ कर सकते हैं ताकि हमारा बटर को एड़ कर देंगे इसे अच्छे से गोल्डिन कीजिए और हमने जो साग बनाया था उसमें इस तरीके से इसका तड़का लगा दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करिए और ये देखिए हमारा ऑथेंटिक सरसू का साग ट्रेडिशनल सरसू का साग बिल्कुल बन के तयार हो चुका है इसे आप तोड़े से मक्षन के साथ सर्फ कीजिए बहुत अमेजिंग लगता है चलिए अब हम बना के तयार करते हैं मक्के की रोटी मक्के की रोटी बनाने के लिए एक पैन को रखेंगे कुक्टॉप के उपर उसमें आट करेंगे थोड़ा सा पानी मतलब जितना हमने मक्के का आटा लिया है उसे थोड़ा ज़्यादा पानी आट करेंगे और उसे पानी को गरम करेंगे जब हमारा पानी गरम हो जाए तो उसमें हम अपने मक्के का आटा को transfer कर देंगे और इन सारे पानी और मक्के के आटे को अच्छे से mix करेंगे flame off कर देंगे आप चाहें तो यहाँ 5 मिनट के लिए अपने मक्के के आटे को ढख करके छोड़ सकते हैं उसके बाद जिस भी परात में आपको आटा गूनना है उसमें अपने मक्के के आटे को transfer कीजिए जब वो छूने के condition में आ जाए मतलब हाथ से जब वो अच्छे से touch होने लगे तो इसे अच्छे से mix करते हो मसलते हुए इसका एक अच्छा सा नरम सा डो बना करके तयार कर देंगे जी हाँ में नरम डो बनाना है सक्ट डो नहीं बनाएंगे नहीं तो रोटियां फटी फटी बन के तयार होगी अब इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजे इसमें कोई घी ओल या बटर एड नहीं करना है अब इसे simple मक्के के आटे के साथ डस्ट करके आप इसकी रोटियां बना के तयार कर सकते हो और बहुत ही आसानी से बन के तयार हो जाती है रोटियां अगर आप इस तरीके से आटे को अच्छे से गरम पानी के साथ गुंदेंगे तो रोटियां बिलकुल नरम और सॉफ्ट बन के तयार होगी और वो फटेगी भी नहीं तो ये देखिए हमारी मक्य की रोटी जो है वो बिलकुल पौफिक तरीके से बन करके तयार हो चुकी है चलिए इसे अब हम कुप करते हैं तो बस कुप टॉप के उपर रखेंगे एक पैन या फिर तवा और उसके उपर हम अपनी सिंपल मक्य की रो हमें बिलकुल नरम और सौफ्ट लगा के तियार करनी है तो ये देखिए हमारे मक्य की रोटी बन के तयार हो चुकी है इसे उलटते पलटते हुए आगे से पीछे से अच्छे से से शेक लीजे तो ये देखिए हमने मक्य की रोटी अच्छे से से शेक ली है और ये बिलकु के लच्छे और साथ में थोड़े से मक्खन के साथ इसे सर्फ करिए और आप चाहें तो थोड़े से बारिक चौकियों प्याज सर्फ कर सकते हैं अचार सर्फ कर सकते हैं और साथ में गरम गरम इस तरीके से मक्खे की रोटी बनाकर उस पे धेर सारा मक्खन के साथ इसे सर्फ क के साथ enjoy कीजिए तो I hope आपको मक्य की रोटी और सरसो के साथ की रेसिपी अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी हो तो इसे अपने family and friends के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूले इस तरीके के मज़िदार वीडियो के साथ मैं फिर आती रहूंगी तब तक लिए चेक के और बा हुआ